Hello guys welcome to DOER CLASSES मैं हूँ देव। जैसा कि हम लोग आ, हर हफ्ते एक किसी ना किसी बुक का रिव्यू आपके लिए लेकर आते हैं तो वी आर हियर विथ आज़ादी के बाद भारत विपिन चंद्रा के द्वारा जो लिखी गई बुक है। आप जानते हैं कि आफ्टर इंडिपेंडेंस के लिए कई सारे बुकें मार्केट में तो हैं बट आपके पास दिमाग में हमेशा स्टूडेंट के बीच में एक डिस्कशन का पार्ट रहती है विपिन चंद्रा की बुक। तो आज हम उस बुक का बुक का रिव्यू आपके सामने लेकर आए हैं। मेनली स्टूडेंट के लिए ये रहता है कि उस बुक का कंटेंट जानना उनके लिए काफ़ी ज़रूरी रहता है और साथ ही साथ उस बुक की लैंग्वेज कैसी है, उस बुक की राइटिंग स्किल या उससे क्या क्या बेनिफिट होगा, उसके क्या क्या प्रॉपर्टीज है, इस बारे में भी हम बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बुक के कंटेंट के बारे में। भारत की आज़ादी के बाद का जो विपिन चंद्रा के द्वारा जो बुक लिखी गई उसके कंटेंट की बात अगर कर ली जाए तो वी आर हियर. तो इसमें टोटल चैप्टर्स की अगर बात की जाए तो टोटल चैप्टर इसके 41 चैप्टर हैं, मेनली 40 चैप्टर हैं। सो देख लेते हैं कि वो चैप्टर कौन कौन से हैं। तो फर्स्ट चैप्टर भूमिका के बाद भारत में उपनिवेशवाद की भूमिका, राष्ट्रीय आंदोलन की विरासत, संविधान और इसके प्रमुख प्रावधानों का विकास, संविधान की संरचना और मूल विशेषताएं एवं संस्थाएं, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू और पीटी और मेंस दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट होता है। साथ ही साथ संविधान की संरचना के बाद शुरुआती दौर में क्या-क्या चीजें हुई, राष्ट्र के रूप में भारत का गठन, राष्ट्र के रूप में भारत का गठन पार्ट टू में भी है, राष्ट्र के रूप में भारत का गठन थ्री एंड राष्ट्र के रूप में भारत का गठन चार, जिसके अंदर क्षेत्रवाद और क्षेत्रीय असमानता और जनजातीय लोगों का एकीकरण। तो इस तरीके से ये कहीं ना कहीं सोशल जस्टिस में भी इस तरीके के क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं कि भारत की आज़ादी के बाद जनजातियों के बीच क्या चीज़ें हुई, क्षेत्रवाद और क्षेत्रीय असमानता में क्या-क्या बदलाव आए। साथ ही साथ आशा और उपलब्धियों के वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ चौंसठ के बीच तक पूरा चीज़ें दी गई हैं। विदेश नीति आईआर जो कि पूछा जाता है कि नेहरू ने उस दौरान में पर्टिकुलर क्या-क्या सारी चीज़ें की। एंड ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में जवाहरलाल नेहरू, राजनीतिक दल उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ चौंसठ कांग्रेस, राजनीतिक दल उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ पैंसठ तक विपक्ष जो था, जितने विपक्ष में राजनीतिक दल थे उन्होंने क्या-क्या सारी चीज़ें, नीतियां क्या-क्या लेकर आए। फिर शास्त्री से इंदिरा गांधी तक के सारे चैप्टर जो भी उन्होंने नीतियां चलाई। उसके बाद इंदिरा गांधी का वर्ष जो था 1969 से 73 तक, जेपी आंदोलन और आपातकाल जो कि अक्सर एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछा जाता है और ये स्टूडेंट के बीच में डिस्कशन का पार्ट भी रहता है और बहुत सारे स्टूडेंट इसके बारे में जानना भी चाहते हैं। तो इसमें अलग से एक चैप्टर पूरा दिया गया है कि भारतीय लोकतंत्र की परीक्षा उस समय आपातकाल के दौरान एक तरीके से लोकतंत्र कहीं नजर नहीं आ रहा था, तो सारी चीजें इसमें दी गई हैं कि क्या लोकतंत्र नजर आ रहा था या लोकतंत्र की परीक्षा उस समय या लोकतंत्र क्या खत्म हो रहा था, इस तरीके की बातें आती रहती हैं। तो एग्जाम में आपसे पूछा जाता है उसको लिखना किस तरीके से, तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं।
साथ ही साथ जनता शासनकाल और इंदिरा गांधी का दोबारा आगमन यानी 1976 से 84, फिर राजीव वर्ष और मिलेनियम की दहलीज पर प्रदेश में राजनीति, चाहे तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, असम, पश्चिम बंगाल, जम्मू कश्मीर, इन सब चीज़ों में मतलब ये मेनली उस दौर पे, उस वक्त पे ये राज्य काफ़ी राजनीति में लेकर काफ़ी चर्चा में रहे, तो कहीं ना कहीं उस चैप्टर को जान लेना भी काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। पंजाब का संकट उस समय क्या हुआ, फिर भारतीय अर्थतंत्र 1947 टू 65, नेहरूवादी विरासत, भारतीय अर्थतंत्र 1965 टू 1991, उसके बाद हमारे इकोनॉमिक में या इकोनॉमिक क्षेत्र में जो बदलाव हुए वो सारी चीज़ इसमें दी गई है। न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी जो हमारे यहाँ लॉन्च की गई, उसके बाद 1991 के बाद का आर्थिक सुधार, उसके पश्चात का चैप्टर है नई शताब्दी में भारतीय अर्थतंत्र, भूमि सुधार जो जो किए गए, औपनिवेशिक प्रभाव तथा राष्ट्रीय विकास और राष्ट्रीय मतलब आंदोलन की विरासत एंड भूमि सुधार जमींदारी व्यवस्था की समाप्ति और काश्तकारी सुधार शुरू हुआ। उसके बाद भूमि सुधार, हकबंदी और भूदान आंदोलन जो हमारे विनोबा भावे के द्वारा चलाया गया, इसमें डिटेल में पूरा दिया गया है। साथ ही साथ भूमि सुधार से रिलेटेड जितनी भी बातें हमारे भारत के परिप्रेक्ष्य में लॉन्च की गई गवर्नमेंट के द्वारा या जो जो एक मेनली समाज के द्वारा या जो भी बदलाव किए गए वो सारी चीज़ें इसमें डिटेल में दी गई। आप जानते हैं कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मेंस में इनसे क्वेश्चन भूमि सुधार से रिलेटेड आते ही आते हैं। उसके पश्चात भूमि सुधार की सहकारिता और सामान्य अवलोकन, कृषि विकास एवं हरित क्रांति, आज़ादी के बाद खेतिहर आंदोलन, सांप्रदायिकता का पुनरुत्थान और विकास, सांप्रदायिकता और राज्य सत्ता का दुरुपयोग, जाति अस्पृश्यता एंड जाति विरोधी राजनीति और रणनीतियां, आज़ादी के बाद भारतीय महिलाएं। तो ये चैप्टर भी कहीं ना कहीं काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि महिलाओं का क्या रोल रहा आज़ादी के बाद, हमारे भारतीय महिलाओं में क्या-क्या बदलाव आए, उनके ऊपर जो जो चीज़ें मेनली जो उनके ऊपर अत्याचार या वो होता था, उसके बाद उसमें क्या-क्या चीज़ों में चेंजेस आए, तो सारा इसके अंदर दिया गया है। साथ ही साथ उत्तर औपनिवेशिक भारतीय राज्य एंड प्रशासनिक संस्थाओं में बिखराव, फिर नई शताब्दी की दहलीज, उपलब्धियां, समस्याएं और संभावनाएं। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर कंटेंट दी गई हैं। चलिए आपके पर्टिकुलर इसकी लैंग्वेज कैसी है उसको समझ लेते हैं। तो एक दो पैरा पैसेज मैं आपके लिए पढ़ देता हूँ, जिससे आपको इसकी लैंग्वेज थोड़ा पता चल जाएगी कि मेनली इस क्या लैंग्वेज है आपके लिए, कितनी बेटर है, क्योंकि अक्सर स्टूडेंट के बीच में यही चीज़ का डिस्कशन रहता है कि उसकी राइटिंग स्किल बुक की कैसी है, आपको वो बेटर लग रही है कि नहीं लग रही है। मेरे हिसाब से तो, हमारे टीम के हिसाब से तो इसकी राइटिंग स्किल बहुत बेटर है, काफ़ी सिंपल के साथ साथ इन्होंने काफ़ी बेटर तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। फिर भी अगर आप जानना चाहें तो आप कुछ पैसेज मैं पढ़ देता हूँ आपके लिए, जैसे कि इसका पहले ही चैप्टर का पहला पैसेज किस तरीके से उन्होंने भूमिका में शुरुआत की है, क्योंकि अक्सर अगर कोई क्वेश्चन आता है तो उसकी भूमिका में ही काफ़ी परसेंट एग्जामिनर को हम इम्प्रेस कर सकते हैं तो इसकी भूमिका भी काफ़ी अच्छी दी गई। जैसे देख लेते हैं, भारत की आज़ादी इसकी जनता के लिए एक ऐसे युग की शुरुआत थी जो एक नए दर्शन से अनुप्रमाणित था। उन्नीस सौ सैंतालीस में देश में अपने आर्थिक पिछड़ापन, भयंकर गरीबी, करीब करीब निरक्षरता, व्यापक तौर पर फैली महामारी, भीषण सामाजिक विषमता और अन्याय के उपनिवेशवादी विरासत से उभरने के लिए अपनी लंबी यात्रा की शुरुआत की। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस मात्र पहला पड़ाव था। या उपनिवेशवादी राजनीतिक नियंत्रण में सिर्फ पहला विराम था। शताब्दियों के पिछड़ेपन को अब समाप्त किया जाना था, स्वतंत्रता संघर्ष के वादों को पूरा किया जाना था और जनता की आशाओं पर खरा उतरना था। तो किस तरीके से इन्होंने काफ़ी बेटर तरीके से एक भूमिका स्टार्ट की है और आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरत भी पड़ती है। तो इसके कुछ चैप्टर्स की और हम लोग देख लेते हैं, जो कि मैंने टिक यहाँ पे कर रखा हुआ है कि इन पै, ये पैराग्राफ काफ़ी बेटर आपको मे बी इससे आप अनुमान लगा पाएंगे कि इसकी लैंग्वेज कैसी है। तो देख लेते हैं, औपनिवेशिक राज की असली दिलचस्पी लगान वसूल करने में थी और इसलिए उसने सभी खेती के विकास के बारे में कभी खेती के विकास के बारे में सोचा ही नहीं। उसने कृषि की तरक्की के लिए नाम मात्र पैसा ही खर्च किया। रहे जमींदार और महाजन लोग तो उनकी कोई उपयोगिता आर्थिक भूमि में नहीं रही थी और रैयतों और बटाईदारों से जी भरकर लगान और सूद वसूल करने से ज़्यादा फायदे की कोई बात ही नहीं थी। नतीजा, उन्होंने खेतों की पैदावार बढ़ाने के लिए कभी पूंजी निवेश करने की जहमत ही मोल नहीं ली। तो इस तरीके की बात अगर आप कि भारत के औपनिवेशिक समय में क्यों खेती इतनी पीछे चलती चली गई, तो वो सारी चीज़ें जानना, आ, क्योंकि लिखना पड़ता है हमें, तो इसलिए इस तरीके की लैंग्वेज देख लेते हैं। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में के बाद हमें विरासत में क्या मिला, उस तरीके के चैप्टर में भी ये एक पैसेज थोड़ा अच्छा लिखा हुआ है इन्होंने। हालांकि हर चैप्टर में हर पैसेजेस इनके बेटर है, राइटिंग स्किल भी बेटर है, बट आपको थोड़ा सा इसका अनुमान लग जाए इसलिए मैं और एक पैसेज पढ़ देता हूँ। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन प्रायः विश्व इतिहास का सबसे बड़ा जन आंदोलन था। 1919 के बाद इस जन आंदोलन का निर्माण इस धारणा के इर्द गिर्द हुआ कि आम जनता को राजनीतिक और उसके अपने मुक्ति प्रयासों में स्वयं सक्रिय भूमिका निभानी चाहिए और यह उन्हें निभानी ही पड़ेगी। यह आंदोलन भारतीय जनता के एक विशाल हिस्से को राजनीतिक गतिविधियों के अंदर खींचने, सक्रिय करने और उन्हें राजनीतिक शिक्षा देने में सफल हुआ। करोड़ों लोगों को आंदोलित और राजनीति में सक्रिय करने वाले महान नेता गांधी जी अपनी पूरी जिंदगी इसी विचार का प्रचार करते रहे कि चाहे औपनिवेशिक शासन को निर्मूल करने की बात हो या फिर सामाजिक परिवर्तन का, जनता ही जन आंदोलन की सृष्टा होती है, नेता नहीं। हालाँकि किसी भी आंदोलन की सफलता या विफलता बहुत हद तक इसके नेताओं की गुणवत्ता पर भी काफी निर्भर करता है। तो इस तरीके की बातें एक तरीके से आपको यूपीएससी के क्वेश्चन में भी देखने को मिल सकती है कि विफलता बहुत हद तक उनके नेताओं की गुणवत्ता पर भी निर्भर करता है, इसकी प्रासंगिकता क्या होती है। तो आप इस तरीके की बातें लिख सकते हैं। अगर हम नेहरू के टाइम की बात करें कि नेहरू ने अपने वक्त पे कौन-कौन सी चीज़ें बदलाव लाई, तो देख लेते हैं कि नेहरू की नीतियाँ क्या-क्या थीं। उसका एक चैप्टर हम एक दो इसका भी पैराग्राफ पढ़ लेते हैं, जिससे आपको थोड़ा सा अनुमान लग जाएगा कि विदेश नीति नेहरू की क्या थी। तो ये गुट निरपेक्षता भारत तथा अन्य नौ स्वतंत्र राष्ट्रों की उपनिवेशवाद और साम्राज्यवाद से हासिल की गई आज़ादी बरकरार रखने में संघर्ष का प्रतीक है। आज़ाद होने वाला प्रथम देश होने के नाते भारत ने उचित ही पूर्व उपनिवेशवाद का रास्ता दिखाया। सामूहिक रूप से इन देशों का बड़ा महत्व, उदाहरण के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ में जिसकी सदस्यता इन देशों के प्रवेश के कारण काफी बढ़ गई, एक देश एक वोट की व्यवस्था ने गुट निरपेक्ष समुदाय की सोवियत संघ के मदद से पश्चिमी गुट का सामना करने में मदद की। इस प्रकार गुट निरपेक्षता ने विश्व संबंध में जनवादीकरण में मदद की। तो गुट निरपेक्षता किस तरीके से नेहरू ने एक नीति बनाई और एकजुट होकर उन्होंने विकासशील दे विकासशील देशों के जो नीतियां थी उसका विरोध किया और सारी चीज़ें चालू की। तो आपको ये कहीं ना कहीं आईआर के पॉइंट ऑफ व्यू से, और फिर 1991 के बाद जो इकोनॉमिक पॉलिसी में चेंजेस आए उसमें क्या लिखा है इनके द्वारा, तो वो भी आप देख सकते हैं। थोड़ा सा कुछ पैराग्राफ अगर हम इसके देख लेते हैं तो 80 के दशक तथा 1991 के बाद स्टॉक बाजार में सुधारों एवं उदारीकरण ने नाटकीय नतीजे दर्शाए। सकल घरेलू उत्पाद के अनुपात के रूप में भारतीय स्टॉक बाजार में कुल बाजारी पूंजीकरण 1980 में मात्र पाँच फीसदी था, 1990 तक बढ़कर तेरह फीसदी हो गया और उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद सुधारों के फलस्वरूप उन्नीस सौ तिरानवे के अंत तक 60 फीसदी हो गया। तो इस तरीके से आप एक पर्टिकुलर बुक में सारे कंटेंट को देख सकते हैं कि भारत की आज़ादी के बाद क्या-क्या बदलाव हुए। तो इस तरीके से ये बुक काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है और एस्पिरेंट के बीच में डिस्कशन का पार्ट भी बनी रहती है। जैसा कि मैंने लास्ट बुक जो हमारी विपिन चंद्रा की थी उसमें मैंने कंटेंट के बारे में बताया था कि अनुक्रमणीयता या लास्ट में इन्होंने बता रखा है कि किस पेज में कौन-कौन सी चीज़ें डाली गई हैं। जैसे राष्ट्रीय मोर्चा सरकार 79 में एंड रा, राम जीवन जगजीवन, इनका डिस्कशन इन इन पेजों में किया गया है। इस तरीके से आपको अगर कोई भी चीज़ों के बारे में जानना हो तो आप यहाँ पे पेज भी देख सकते हैं। तो ये चीज़ इस बुक में दिया भी गया लास्ट में। सो, आपको जैसा भी Book Review लगा हो आप जरूर कमेंट करें और आपको जिस भी बुक के बारे में नॉलेज चाहिए हो आप हमारे पास कमेंट कर सकते हैं। As soon as possible I will I will provide the particular book review. So thank you for watching our video and subscribe it. आप बुक के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इसी तरीके से बने रहें। Thank you.